तो दोस्तों स्वागत है आपका एक नए पॉडकास्ट में, क्योंकि आपको हमारे astrology से रिलेटेड, भूतों से रिलेटेड, भगवानों से रिलेटेड और ऐसे पैरानॉर्मल पॉडकास्ट बहुत ज़्यादा पसंद है। तो आज हमने राजस्थान की एक बड़ी खास जगह से, सालासर से स्पेशली बुलाया है एस्ट्रो प्रतीक जी को। प्रतीक जी एक astrologer हैं, एक वास्तु एक्सपर्ट हैं और मेन इनका जो एक्सपर्टीज़ है वो palmistry में है। ये हाथ भी, हाथ भी देखते हैं और ये जिस जगह से आते हैं सालासर से, वहाँ सालासर बालाजी की कहानियाँ तो सबको बहुत ज़्यादा पता है, बहुत मान्यता है उस जगह की। साथ ही साथ खाटू श्याम जी के बारे में भी इनको बहुत नॉलेज है। तो आज हम बहुत वैरायटी की बातें करने वाले हैं। तो सर welcome
नमस्कार, कैसे हो आप सब लोग?
नमस्कार सर, welcome.
नमस्कार।
और thank you आप अपने बिजी स्केड्यूल से हमारे लिए टाइम निकाल कर आए, क्योंकि ये रहते वहाँ पर है, पर आज फॉर्चुनेटली इनकी क्लाइंट विजिट थी, तो हमने कहा सर यहाँ नोएडा आओ और हमारे दर्शकों को थोड़ा जागरूक करो, क्योंकि palmistry से अगर हम शुरुआत करें तो बचपन से हम लोग सब ऐसे ही एक दूसरे का हाथ देख लेते थे कि अच्छा तेरी ये वाली लाइन लंबी है तो तू बहुत लंबा जिएगा,
ये वाली लाइन है तो भाई शादी दो होगी।
और ऐसे मिला के देखते थे कि तेरा पूरा चांद।
तो सुंदर बीवी आएगी।
ये सबसे बड़ा वो जो कहता है ना वहम था कि ये आएगी तो सुंदर बीवी आएगी।
अरे ये भी तो एक वहम है कि यहाँ पे ना लाइंस देखते हैं तो नंबर ऑफ किड्स कितने होंगे, अच्छा तेरे तो तीन बच्चे होंगे, चार बच्चे होंगे, ऐसा कुछ ये ये भी था।
कुछ लोग शादी भी कहते हैं कि यहाँ पे लाइन है, दो तीन लाइन है तो दो शादी है,
जितनी शादी होगी।
तो मैं तो आगे से बोलता था मेरे कितने बच्चे होंगे वो तो मेरे ऊपर है ना,
तीन शादी।
हाँ।
अच्छा सर ये ये डाउट क्लियर करो कि कितने बच्चे होंगे, ये इसके ऊपर है या फिर यहाँ पर लिखा हुआ है?
पर है या फिर इसके ऊपर है।
देखिए, सबसे पहले आप लोगों ने जो लाइंस का डिस्कशन किया ना, ये वाली, अब ये वाली होती है, इसे हम जनरल लैंग्वेज में बोलते हैं मैरिज लाइंस, मतलब शादी की रेखा। लेकिन अब आप सब लोगों के देखोगे कि इवन आपके मॉम डैड के भी देखोगे, यहाँ पर एक दो रेखा होगी, तीन रेखा होगी, किसी किसी छः सात और कई बार तो मतलब कि आठ आठ रेखा मैंने यहाँ पर देखी है। इसका मतलब ये नहीं होता कि आठ शादियाँ होगी, ऑलराइट। इसका मतलब ये होता है कि आप इतने लोगों से कहीं ना कहीं अट्रैक्ट हो सकते हो, आपकी संभावना है, आपकी प्रोबेबिलिटी है।
ओ
palmistry में हम सिर्फ एक चीज़ नहीं देखते, हमें बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती है। जैसे कि सबसे पहले आपका बृहस्पति, मतलब आपका जुपिटर। अब जुपिटर क्या है? जुपिटर आपका ज्ञान है, नॉलेज है। जुपिटर से पता चलता है इंसान कितना समझदार है, कितना लॉयल है। अगर किसी का जुपिटर बहुत अच्छा होगा तो नो डाउट वो पर्सन बहुत लॉयल होगा, बहुत ईमानदार होगा अपने पार्टनर के लिए। जैसे मेरे पास में बहुत सारे क्लाइंट्स आते हैं, वो बोलते हैं कि सर ये मेरे बॉयफ्रेंड का आता है, बताओ ये लॉयल है या नहीं है।
अच्छा।
<laughs> यस डेफिनेटली। तो उन केस में मैं बोलता हूँ देखो आप एक काम कीजिए, आप इनका ये वाला माउंट, ये वाला इंडेक्स फिंगर के नीचे, ये जुपिटर होता है हमारा, ठीक है। तो अगर उसकी जो हार्ट लाइन, अब ये स्टार्टिंग वाली जो लाइन होती है दैट्स योर हार्ट लाइन, मतलब हृदय रेखा।
ये आपके दिल में क्या चल रहा है, दिल से कैसे इंसान हो, वो सब कुछ आपकी ये हार्ट लाइन बताएगी, ठीक है। अगर हार्ट लाइन आपके जुपिटर तक है, देखिए मेरी हार्ट लाइन यहाँ पर जुपिटर तक है, तो नो डाउट ऐसा इंसान बहुत ही दयालु ऑनेस्ट इंसान होगा, कभी किसी के साथ में बेईमानी नहीं कर पाएगा। दूसरी बात, ये जो माउंट है ये अगर उभरा हुआ हो, आप कैसे फील करोगे उभरा हुआ है? इसको आंख बंद करके टच करो और इफ़ यू लाइक कि यहाँ पर थोड़ा सा उभार है, सो इसका मतलब है कि ये उभरा हुआ है, मतलब you have the Jupiter power, you are Jupiterian, alright. So ये जो माउंट है प्रॉपरली इंडिकेट करता है आपकी ईमानदारी को, आप कितने ईमानदार हो, कितने ऑनेस्ट हो।
सर ये मेरे तो उभरने वाले, लेकिन मैं तो ईमानदार हूँ।
<laughs> इसका भी रीजन मैं बताता हूँ कि जुपिटर का माउंट और दूसरी बात आपकी ये जो इंडेक्स फिंगर है इसकी लेंथ देखी जाती है। अगर किसी किसी की देखी होगा ना ये वाली लेंथ, आप शायद आप लोगों ने नोटिस नहीं की होगी, as a palmist we notice कि इस फिंगर की लेंथ बहुत छोटी होती है। तो सबसे पहले हम देखते हैं फिंगर की लेंथ, ऑलराइट। फिर हम देखते हैं फिंगर की स्ट्रेंथ, मतलब फिंगर सीधी है या टेढ़ी है। फिंगर जितनी सीधी होगी उस प्लेनेट की डोमिनेंसी उतनी ही ज़्यादा होगी। फिंगर जितनी टेढ़ी होगी कहीं ना कहीं प्लेनेट से रिलेटेड बैड इफेक्ट उतने ही ज़्यादा होंगे। फिर हम देखते हैं फिंगर के नीचे का माउंट, माउंट उभरा हुआ है नीचे है। फिर हम आते हैं माउंट्स पे जो साइंस है, आपने देखा होगा ना कि क्रॉस का साइन और फिश का साइन, स्वास्तिक का साइन, बहुत सारे साइंस आपने देखे होंगे, सुने होंगे कि अरे मेरे जुपिटर के नीचे क्रॉस का साइन है, मैं तो बहुत रिच होऊंगा। बहुत लोग बोलते हैं अरे तुम्हारे हाथ में तो यहाँ पर ये साइन है, स्वास्तिक का साइन है, तू बहुत पैसे वाला होगा। फिर हम साइंस देखते हैं, साइंस के बाद में हम आपकी हार्ट लाइन देखेंगे, चारों चीजें देख के कंबाइन करेंगे। After that we predict okay you are loyal person और नॉट.
सर अंगूठे का भी होता है कि कहते हैं कि जैसे ज्यादा बेंड हो रहा है तो आप पत्नी से झुक झुक के रहोगे पत्नी के साथ, <laughs> ऐसा कुछ सिस्टम,
Exactly. नहीं नहीं नहीं,
ऐसा कौन कह गया तुझे?
जितना सीधा है तो सीधा मतलब दबा के रखोगे।
ये आप कहीं ना कहीं आपकी 30-40% बात सही है, लेकिन इस बात को हम करेक्ट करते हैं। सबसे पहले आपका अंगूठा, अंगूठा जितना झुकेगा, जितना फ्लेक्सिबल होगा, इंसान उतना ही फ्लेक्सिबल होगा, समझ गए। इंसान में अडेप्टेबिलिटी मतलब ग्रहण करने की क्षमता उतनी ही ज़्यादा होगी। अंगूठा जितना सख्त होगा इंसान उतना ही ज़्यादा रिजिड होगा, इंसान जल्दी से चीज़ें अडॉप्ट नहीं कर पाएगा, इंसान जल्दी से एडजस्ट नहीं कर पाएगा। तो अगर आपको किसी के भी हाथ में देखना है कि भाई इंसान ये एडजस्टिव है या अडॉप्टेबल है, किसी चीज़ को अडॉप्ट कर लेता है या नहीं कर लेता, सो उसका अंगूठा देखो। अंगूठा जितना झुकेगा इंसान उतना ही फ्लेक्सिबल होगा।
यार तो कट्टर सीधा है,
टच, अरे नहीं, टच करके मोड़ सकता तू, मोड़ना है टच करके।
नहीं नहीं ऐसे नहीं, बस उसको नॉर्मल नॉर्मल ऐसे तो ऑपरेशन करवा लेगा।
ऐसे देखना है ना यू.
<laughs>
नहीं आप यूं करो तो मुझे लगा अच्छा ऐसा करना है क्या।
हाँ, no see that's that's the mouldable. मैं कहीं पर भी जाता हूँ इजीली एडजस्ट हो जाता हूँ, और जिसका जितना झुकेगा वो उतना ही एडजस्टेबल होगा, उतना ही माहौल में रम जाएगा।
आप लोगों ने देखा होगा अंगूठे के बारे में एक दो आपको फैक्ट्स और बताता हूँ। ये आपका अंगूठा है, इसमें जो नीचे वाला पार्ट है ये आपका होता है लॉजिक पार्ट। नीचे वाला अंगूठे के दो पार्ट होते हैं, हमारी अंगुली के कितने हैं? तीन part, first second and third. You guys know that, alright. Thumb एक ऐसी चीज़ है उसके दो पार्ट होते हैं, फर्स्ट एंड सेकंड, ऑलराइट। अब ये फर्स्ट सेकंड पार्ट क्या होते हैं? फर्स्ट पार्ट इंडिकेट्स आपकी विल पावर, आप काम करने में आपकी विल कैसी है, आपने कोई काम सोच लिया तो वो काम आप करोगे या नहीं करोगे, आपकी विल पावर इंडिकेट करती है फर्स्ट वाले पार्ट से। सेकंड वाला पार्ट होता है आपका लॉजिक पार्ट, आपके अंदर लॉजिक कितना है, आप दिमाग से कितने इंटेलिजेंट हो। आप लोगों ने कुछ कुछ लोगों को देखा होगा ना, वो सोचते ही रहते हैं लेकिन कुछ कर नहीं पाते हैं। ये क्यों होता है? उनका ये देख लेना कि ये वाला पार्ट तो बहुत हाई होगा, मतलब सोचने की कैपेसिटी, इंटेलिजेंसी बहुत होगी, बैठे बैठे ख्याली पुलाव बहुत पकाएंगे, अभी ये कर ले वो कर ले, मार्केट में ये चल रहा है वो चल रहा है, ऑलराइट। लेकिन ये वाला पार्ट छोटा होता है तो वो इंप्लीमेंट नहीं कर पाते हैं, तो कहीं ना कहीं इंप्लीमेंटेशन का पार्ट माना जाता है। सो एज पर palmistry अगर आपके ये दोनों पार्ट बराबर है, so no doubt you are intelligent, आप इंटेलिजेंट हो, आपके अंदर जो कहते हो ना दिमाग की कैपेसिटी, दिमाग की पावर बहुत ज़्यादा है। और तीसरी बात, आपका नो डाउट आप कोई भी काम जो सोचोगे ना बड़े यूनिक तरीके से सोचोगे। और ये वाला पार्ट है आपके कर्म करने का, आप उस चीज़ को धरातल पे ला पाओगे या नहीं ला पाओगे। सो, सबसे बेस्ट होता है ऊपर वाला नीचे वाला बराबर होना। और एक इसमें एक फैक्ट और बताऊंगा मैं आपको, कभी कभी देखा होगा ना ऊपर वाला पार्ट बहुत बड़ा होता है, नीचे वाला पार्ट बहुत छोटा होता है। ऐसे लोग बिना सोचे समझे कर देते हैं। कहते हैं ना कि आंख बंद करके कुएं में कूदना, आप देख लेना कई कई लोग होते लड़ाई होती है तो सबसे आगे रहते हैं, अबे कैसे मार दिया, मेरा भाई है <laughs> सोचते नहीं है पहले, समझ गए। <laughs> तो उनका ये देख लेना ऊपर वाला पार्ट बड़ा होगा, नीचे वाला पार्ट छोटा होगा, मतलब सोचे समझे बिना एक्शन लेना।
हम्म।
गॉट इट? सो अब हम टॉपिक से डाइवर्ट नहीं होते हैं। <laughs>
सर palmistry की बात चल ही रही है तो इसका ओरिजिन कहाँ से है, कहाँ से शुरू हुई थी ये चीज़?
palmistry पार्ट है सामुद्रिक शास्त्र का। अब सामुद्रिक शास्त्र क्या होती है इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। सामुद्रिक शास्त्र ये है आपके बॉडी से, आपके चलने से आपका फ्यूचर प्रिडिक्ट करना, आपका नेचर प्रिडिक्ट करना, ये सामुद्रिक शास्त्र है। आप लोगों ने पुराने टाइम में सुना होगा कि जैसे किसी <clears throat> बच्चे के लिए लड़की देखने जाते थे तो बड़े बुजुर्ग साथ में जाते थे, वो लड़की को बोलते थे एक बार चल के दिखाओ। अगर आपने सुना होगा कभी, अगर आप गांव साइड के एरिया से कहीं
हाँ सर ये होता था सर।
के पीछे तो हम सोचते थे ये लॉजिक होगा कि लंगड़ी वंगड़ी तो नहीं है।
हाँ यही लॉजिक है इसके भी।
गा के गा के बताओ और बोल के बताओ, हकली तो नहीं है कहीं, हकला रही है,
मुंह धो के आओ।
नहीं, मुंह धोने वाला तो अभी चला है <laughs> पुराने टाइम में ले
सही कह रहे हो। आंखों में आंखें देखो, महंगी तो नहीं है।
मुंह धोने वाला ज्यादा जरूरी है आजकल सर।
हाँ <laughs> तो अब मैं इसका रीज़न बताता हूँ। सामुद्रिक शास्त्र है आपकी बॉडी से आपका नेचर, आपका फ्यूचर सब पता करना, ये सामुद्रिक शास्त्र है। और सामुद्रिक शास्त्र का पार्ट है हस्तरेखा विज्ञान, मतलब palmistry. palmistry मैं आपको ये बताता हूँ, हर एक चीज़ का palmistry में लॉजिक है, हर एक चीज़ का। palmistry में क्या है कि भाई आपने बहुत बार, आप है ना एक काम कीजिए, एक मैं सब लोगों को एक चैलेंज देता हूँ, अपने हाथ की एक फ़ोटो क्लिक कर लीजिए अभी, ठीक है, दोनों हाथों की, और उस जो फोटो को लगभग दो चार साल बाद में दोबारा देखना और अपने हाथ को कंपेयर करना उस फोटो से, आपकी बहुत सारी रेखाएं बदली हुई मिलेगी। हमारे palmistry में एक सबसे बड़ा नियम है, आप अपनी किस्मत को चेंज कर सकते हो। आपका अगर कर्म है, अगर आप किसी चीज़ के लिए कर्म कर रहे हो तो चेंज हो सकती है। मेरी एक बुक अगले साल आ रही है, नो डाउट मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उस बुक में मैंने एक रिसर्च की है, बड़ी इंटरेस्टिंग रिसर्च है, उसके बारे में बताऊंगा। मैंने एक व्यक्ति का हाथ देखा जो बारहवीं पास था, ठीक है, ट्वेल्थ पास था, और लगभग बच्चा था ये अठारह उन्नीस साल के आसपास का था। तो <clears throat> उस टाइम मैं palmistry में नया नया ही था, मतलब मेरे परदादा जी से मैंने palmistry सीखी थी। मेरे दादाजी ज्योतिष थे बहुत बड़े, फिर मेरे पिताजी ने फॉलो नहीं किया, मैंने मेरे दादाजी और परदादाजी से जो भी बचा पुचा ज्ञान है उनसे लिया और फिर मैंने इस चीज़ में मैं आया। तो मैंने उसका हाथ देखा तो उसके हाथ में जो माइंड लाइन है, अब आपको बड़ी गजब की चीज़ बताता हूँ, ये मस्तिष्क रेखा है, आपके दिमाग की रेखा, ये क्या छोटी थी, बहुत छोटी थी, आधी थी। और वो काम बताऊँ क्या करता था, वो 18 साल की उम्र में बेचारा दिहाड़ी मजदूर था, मतलब जो वज़न उठा के ट्रकों में शिफ्ट करना या जो छोटे-छोटे साधन होते हैं बड़े ट्रकों से वो शिफ्ट, दिहाड़ी मजदूर जो भार उठाता था बेचारा। और उसके घर की कंडीशन के कारण वो इतना पढ़ नहीं पाया और बाद में थोड़े नशे में भी लग गया, उसके कारण उसका पढ़ने का मन नहीं किया। तो एक बार कोई दोस्त के थ्रू ही या मैं एक मुलाकात हुई, उससे बोला यार पंडित जी मेरा हाथ देखो। तो मैंने उसका हाथ देख के एक चीज़ कही, मैंने कहा यार तू पढ़, पढ़ाई का गजब योग है तेरा। और उसकी मैंने उस टाइम एक हाथ की फ़ोटो ले ली, उसकी माइंड लाइन इतनी थी, याद रखना मेरे पास प्रूफ है इस चीज़ का, उसकी इतनी माइंड लाइन थी। वो व्यक्ति मुझे पाँच साल बाद में मिला, वो ग्रेजुएट हो गया था और वो अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहा था और side by side railway D group में वो नौकरी भी लग गया था और पीजी भी कर रहा था। उसकी माइंड लाइन आप मानोगे नहीं, यहाँ से यहाँ बढ़ी हुई थी। मतलब उसने अपना दिमाग का यूज़ ज़्यादा किया और दिमाग का यूज़ ज़्यादा किया तो दिमाग की रेखा बढ़ी। दिल का यूज़ ज़्यादा करोगे कि दिल की रेखा बढ़ेगी। हम आपके हाथ से आपको ब्रेकअप का भी बता सकते हैं। <laughs> यस
अच्छा।
सर जैसे आपने कहा कि
यस, बहुत इजी है सब। देखिए आपको अगर ब्रेकअप दिमाग से नहीं होता, दिल से होता है। आप सब मानते हो प्यार कहाँ से होता है? दिल से होता है, दिमाग से नहीं होता। दिल की रेखा कौन सी है? Heart line, that's your heart line, alright. तो ये कैमरामैन भाई भी हार्ट लाइन की तरफ देख रहे हैं। <laughs> तो that's your heart line, alright.
मैंने एक चीज़ का आपको पहले भी जिक्र किया है, अगर आपके हाथ में कहीं पर भी क्रॉस हो, cross is not a good sign. Cross खराब करता है हर एक चीज़ को, मतलब एक रेखा की एनर्जी को दूसरी रेखा काटेगी तो वो एनर्जी मिक्स हो जाएगी और वो रेखा डिसॉल्व हो जाएगी, वो ज़ीरो हो जाएगी। तो अगर आपकी हार्ट लाइन पे क्रॉसेज है तो इसका मतलब आपका हार्ट ब्रेक ज़रूर होगा, चाहे शादी में हो, चाहे रिलेशनशिप में हो, चाहे आपका बहुत बढ़िया जिगरी यार हो, लंगोटिया यार हो और वो आपको चीट करके जाए। अगर आपके हार्ट लाइन में कहीं पर भी क्रॉस है और या आपकी हार्ट लाइन ब्रेक्ड है, मतलब ब्रेक मतलब टूटी हुई है कहीं से, इसका मतलब आपका कहीं ना कहीं हार्ट ब्रेक ज़रूर होगा, ये ध्यान रख लेना। palmistry सब बता सकती है आपके नेचर के बारे में, आपके फ्यूचर के बारे में, आपके आप आ, आपका जो कहते हैं ना कि पूर्व जन्म में आप क्या थे, क्या बनोगे, आपका पूरा का पूरा एग्जैक्टली palmistry.
पूर्व जन्म भी।
सर हमारा बता सकते
<laughs> मैं अभी बताऊंगा कि आप ये थे तो आप मानोगे नहीं ना। <laughs> लेकिन एक कहने की बात है कि palmistry में we can tell you everything about yourself. लेकिन अभी इंडिया में क्या है कि palmistry की जो हालत है वो इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है। इसका मैं रीज़न बताता हूँ। आप लोग गूगल करना सब लोग palmistry, आपको palmistry की जो विदेश की वेबसाइट्स हैं, अब्रॉड की वेबसाइट्स हैं, यूजुअली यूएस की या इटली की या मतलब बाहर के जो देशों की वेबसाइट्स हैं वो बहुत ज़्यादा मिलेगी। और बहुत बाहर के लोग palmistry में रिसर्च कर रहे हैं, रिसर्च उद्योग है वहाँ पे, ग्रुप बनाए हुए आर एन डी palmistry में। और ये गई कहाँ से है? इंडिया में। इंडिया में लोग क्या बोलते हैं, अरे झूठ है, कुछ नहीं है। लेकिन वो अंग्रेज़ हैं, उन्होंने हम पे राज भी किया है एक टाइम में, ठीक है, नो डाउट हम उनसे ज़्यादा इंटेलिजेंट है, लेकिन कहीं ना कहीं वो भी इंटेलिजेंट हैं। और वो इस चीज़ को इंडिया में आए उस टाइम जब उन्होंने ब्रिटिश का राज था, उन्होंने हमारे शास्त्र देखे, हस्तरेखा विज्ञान के हमारे शास्त्र देखे, और उन्होंने वो हस्तरेखा विज्ञान देखी कि कितने एक्यूरेट है, और वो विदेश ले गए और वहाँ पर वो इस चीज़ में रिसर्च कर रहे हैं। और हमारे इंडिया में क्या है, नहीं यार ये तो सब अंधविश्वास है, ये गूगल में है, देख लीजिए, आप palmistry सर्च कीजिए, आपको विदेश की वेबसाइट ज़्यादा मिलेगी, आपको इंडिया की वेबसाइट बहुत कम मिलेगी। मिलेगी भी तो कुछ एस्ट्रोलॉजर्स की मिलेगी जो हस्तरेखा देखते हैं, लेकिन जो रिसर्च की वेबसाइट्स हैं जिसमें रिसर्चेस होती है वो आपके सारे के सारे विदेश की मिलेगी।
हम्म। सर अ, मुझे ये पूछना है कि अगर जैसे किसी पे कहते हैं ना ब्लैक मैजिक हो रखा है या वो अ, तो वो हाथों में दिख जाता है, वो भी दिख जाता है कि इन पे नेचुरली ग्रहों का टाइम खराब है या किसी ने कुछ करवाया हुआ है, वो भी पता चल जाता है।
एग्जैक्टली। इसका मैं एक बहुत ही एक सिंपल तरीका बताता हूँ। इसको हम सामुद्रिक शास्त्र से जोड़ते हैं।
तो सामुद्रिक शास्त्र में एक अध्ययन है, मैं एक बड़ा ही शॉर्ट फॉर्म आपको बताऊंगा। उसमें यह है कि अगर किसी व्यक्ति के ऊपर किसी ओपरी छाया है, ओपरी छाया मतलब कहीं ना कहीं ब्लैक मैजिक, जैसे हम ब्लैक मैजिक बोलते हैं, या किसी व्यक्ति के जो शरीर के अंदर किसी दूसरी आत्मा का जो वास बोलते हैं, ये ओपरी छाया हम राजस्थानी वर्ड ज़्यादा यूज़ करते हैं, ओपरी छाया। अगर किसी व्यक्ति के ऊपर ओपरी छाया है, व्यक्ति का वजन अपने आप घटने लगेगा, बहुत अचानक घटेगा। व्यक्ति का शरीर में कुछ काम करने का मन नहीं करेगा, मतलब व्यक्ति पहले जितना एक्टिव होता था उसको बिना किसी बीमारी के, बिना किसी चीज़ के, बिना किसी टेंशन के उसके अंदर आलस बहुत बढ़ जाएगा। तीसरी चीज़ है, उस व्यक्ति के मूड स्विंग्स बहुत होंगे, मतलब महीने में दो चार दिन मूड स्विंग्स होना इट्स नॉर्मल, सब लोगों के होते हैं। जब चंद्रमा हमारी जन्म राशि से छः आठ बारह में आता है तो मूड स्विंग्स होते हैं, लगभग पाँच छः दिन होना इट्स नॉर्मल। लेकिन आपको महीने में बीस दिन मूड स्विंग्स हो रहे हैं, आप सनकी हो रहे हो, इसका मतलब कहीं ना कहीं आपके अंदर प्रभाव है। और चौथी चीज़, हम हाथ में उस चीज़ को कैसे देखेंगे? आपके हाथ में ब्लैकनेस बढ़ने लग जाएगी। आपके हाथ का जो कलर पिंक है, जैसे मेरे हाथ का कलर देखिए, आपको थोड़ा सा पिंक लग रहा होगा, ठीक है, और उस केस में क्या होगा, आपके हाथ का कलर गहरा काला, मतलब धीरे धीरे ब्लैक पड़ने लग जाएगा और यह धीरे धीरे नीला पड़ने लग जाएगा। तो आपके हाथ में भी आपके जो हाथ का कलर काला या नीला पड़ने लग जाए, और ये जो आपके वंश में, मतलब आपके अगर कोई बच्चा है, उस बच्चे को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है, उसके चोट बहुत ज़्यादा लग रही है, और आपके घर में सुख शांति रह ही नहीं रही, आप घर में घुसते हो और घुसते ही आप चिड़चिड़ा जाते हो, मतलब जैसे कि आ, जो कहते हो ना कि दो चार बंदूक लेके सामने बीवी और बच्चे खड़े हैं कि लो हम तुम्हारे ऊपर बंदूक मारेंगे, समझ गए? तो ये जो सारे सिम्टम्स है वो इंडिकेट करते हैं कहीं ना कहीं आपके ऊपर ऊपरी छाया का प्रभाव है।
अगर बच्चे को चोट भी लग रही है, घर में कोई बच्चा है तो भी।
देखिए, चोट लगना बच्चे को इट्स नॉर्मल, लेकिन बहुत फ्रिक्वेंट वे में बिना किसी कारण, समझ गए कि भाई आज गिरा, कल गिर गया, परसों भी गिर गया, महीने में पंद्रह पंद्रह दिन, बीस बीस दिन चोट लग रही है, ये थोड़ा सा नॉर्मल है। बच्चा है, खेलेगा, गिरेगा।
सर एक्सीडेंट भी बता सकते हैं, जैसे लाइफ लाइन होती है ये वाली, if I am not wrong.
यस, no, मैं आपको बताता हूँ। आपने कहा कि ये हमारी <clears throat> लाइफ लाइन होती है। सो uh, बहुत सारे लोग देखते हैं, अरे मेरी तो लाइफ लाइन इतनी, मैं तो इतना ही जीऊँगा।
हाँ।
<laughs> बहुत सारे लोग आते हैं।
सर कई बार ऐसे ना बीच में से कट भी रही होती है, दो रास्ते जा रहे होते हैं, तो कहते हैं कि एक टाइम आएगा या तो पार कर जाओगे तो कर जाओगे, नहीं तो तुम्हारा हो जाएगा पत्ता कट।
<laughs>
तो आप बताओ क्या है?
हमारा शरीर, हमारे दिमाग, हमारे हृदय दो चीज़ों से ज़्यादा जुड़ा है। मतलब अगर आपका दिमाग काम करना बंद बंद कर जाएगा, आप विद इन फ्यू सेकेंड्स आप ऊपर पहुंच गए।
अगर आपका दिल काम करना बंद कर जाएगा, हार्ट अटैक आ जाएगा, विद इन फ्यू सेकेंड आप ऊपर पहुंच गए। लेकिन आपका लीवर, किडनी, ये सब डायग्नोसिस होते रहते हैं, मतलब इंसान साल, डेढ़ साल, दो साल लगते हैं इंसान को जाते हुए। तो इंसान का दिमाग और दिल ये बहुत बड़ी चीज़ है उसकी बॉडी में, वो अगर ख़त्म हो जाए विद इन फ्यू सेकेंड इंसान गया। आपके हाथ में मैंने आप लोगों को पहले बताया कि आपके दिल की, आपके दिमाग की लकीरें होती हैं। अगर आपके हाथ में आ, ये आ, बिना प्रैक्टिस मत देखना, एक मैं आपको नॉर्मल अंदाज़ा बता रहा हूँ कि कोई भी लाइफ लाइन अगर आधी हो, इसका मतलब ये नहीं होता कि आपकी लाइफ आधी है। इसका मतलब ये होता है कि आपको वर्टिलिटी इश्यूज रह सकते हैं, आपको कभी ना कभी लाइफ में आपको हेल्थ प्रॉब्लम रह सकती है, आपकी लाइफ में एक स्टेबिलिटी का अभाव रह सकता है, आपकी लाइफ में पारिवारिक जो चीज़ें हैं उससे आप परेशान रह सकते हो, लेकिन इसका कहीं से भी आपकी ज़िंदगी से कोई भी लेना देना नहीं होता है। इसे हम हिंदी में पितृ रेखा बोलते हैं। इंग्लिश वाले जो हमारे पामिस्ट थे कीरो एंड ऑल, उन्होंने उनको लाइफ लाइन इंडिकेट कर दिया, तब हम बोल रहे हैं लाइफ लाइन। लेकिन इसे हम हिंदी में अगर हम सामुद्रिक शास्त्र के ओरिजिन्स को देखें तो यहाँ पर पितृ रेखा होती है। That's not life line, that calls पितृ रेखा। तो मैं आपको वापस टॉपिक पे आ जाता हूँ कि अगर आपकी हार्ट लाइन, अगर आपकी माइंड लाइन, अगर आपकी ये जो पितृ रेखा जिसे आपकी सिंपल लैंग्वेज में बोल देते हैं लाइफ लाइन, ये तीनों आधी है, ये तीनों में एक सेम टाइम में ब्रेक है। इसका मतलब वो टाइम ऐसा आएगा कि आप दिल, दिमाग, जान तीनों से सुन्न हो जाओगे। या तो उस समय में अगर आपने खराब कर्म किए हैं तो भगवान जी के पास चले जाओगे, नहीं तो आपके टाइम में उस पर्टिकुलर टाइम में आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं डिप्रेशन का फेज आ जाएगा। जैसे कि आप लोगों ने बहुत देखा होगा ना कि ये लाइफ लाइन होती है, ऑलराइट, और यहाँ पर छोटी छोटी रेखाएं क्रॉस करती रहती है, देखा होगा? हाँ, बहुत हो रही है ना ये छोटी छोटी रेखाएं।
सर मेरे तो बहुत हो रही है।
हाँ, ये देखो, ये लाइफ लाइन है, आप दिखाएं। हाँ, ये देखो आपके यहाँ पर ये जो छोटी छोटी रेखाएं क्रॉस कर रही है यहाँ पर, तो आप लोगों की लाइफ लाइन में से छोटी छोटी रेखाएं क्रॉस करती रहती है।
हाँ हाँ।
तो ये जो छोटी छोटी रेखाएं क्या हैं, इसे हम कहते हैं राहु रेखाएं। राहु रेखाएं मतलब जितनी ज़्यादा रेखाएं लाइफ में उतनी ही प्रॉब्लम, उतने ही ऑब्स्टिकल्स, उतने ही मानसिक रूप से इंसान का परेशान रहना और समय समय पर व्यक्ति के जीवन में प्रॉब्लम आते रहना, व्यक्ति के जीवन में शांति ना रहना। आप कभी देखना कोई एकदम मस्त मौला इंसान होगा ना, जो कभी किसी की टेंशन ना करता हो, चिल रहता हो, उसके हाथ में लाइन बहुत कम होगी। एक, एक, एक मैं आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट बता रहा हूँ कि आप कभी किसी अपने फ्रेंड ग्रुप में देखें जो बड़ा चिल रहता हो, बड़ा मस्त मौला रहता हो, उसके हाथ में लकीरें बहुत कम होगी, बहुत एकदम लाइफ लाइन आपकी, माइंड लाइन आपकी, हार्ट लाइन ये होगी और भाग्य रेखा होगी या सूर्य रेखा होगी, मतलब गिनी चुनी लाइन होगी, हाथ एकदम क्लियर होगा, साफ होगा उसका, मतलब ज्यादा लाइंस नहीं होगी। और कोई इंसान को देख लो वो बहुत ज्यादा सोचता है ना, उसके हाथ में उतनी ही ज्यादा लाइंस होगी।
तो palmistry आपके अनकॉन्शियस माइंड को भी बताती है, आपकी लाइफ में अभी क्या चल रहा है उसको भी बताती है, ठीक है, आपके फ्यूचर में क्या चल होगा वो भी बताएगी, आपके पास्ट में क्या हुआ था वो भी palmistry बताएगी।
वाह सर, ये कितना ज़्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक साउंड कर रहा है sir. I am sure viewers भी और हम भी जानना चाहते हैं, आपने इतनी सारी जनरल चीज़ें हमें माइंड हार्ट तो बताई दी, एक बार पैसे के लिए भी कुछ बता दो कि हमारे व्यूअर्स भी चेक कर पाए घर पे कि वेल्थ की लाइन कौन सी होती है और वो कैसे कर सकते हैं, क्योंकि उसकी रील भी I am sure जब हम कट करेंगे तो बहुत ज़्यादा लोग शेयर करेंगे।
चलिए, तो ये सबसे ज़्यादा पूछने वाला क्वेश्चन है, लोग सबसे ज़्यादा ये एक ही क्वेश्चन पूछते हैं, हमारे हाथ में पैसे का योग है या नहीं है। ठीक है, इसके बड़े सिंपल फॉर्मूलाज बताता हूँ। सबसे पहले तो एक चीज़ बता दूं कि अगर आपके हाथ में पैसे का योग चेक करना, आपको सिर्फ एक चीज़ नहीं देखनी, आपको बहुत सारी चीज़ें देखनी होती है। अगर मैं एक योग बताऊं वो योग नहीं है तो निराश मत होना, टोटल 18 योग है आपके हाथ में धन योग, लेकिन मैं कुछ मेन योग आपको बता रहा हूँ जिससे हम किसी व्यक्ति के हाथ में उसके धन की रेखाएं या फिनेंस रिलेटेड चीज़ें हम देखते हैं। सबसे पहले अगर किसी के भी हाथ में ये आपकी लाइफ लाइन और ये आपकी माइंड लाइन, अगर लाइफ लाइन और माइंड लाइन के बीच का ये जो पार्ट है वहाँ पे जितने ज़्यादा आपके ब्रैकेट्स, मतलब आपके या तो जो ट्राइंगल्स या बॉक्सेस लाइफ लाइन और माइंड लाइन के बीच में, वापस बोल रहा हूँ, आपकी लाइफ लाइन और आपकी माइंड लाइन के बीच में जितने ज़्यादा ट्राइंगल या बॉक्सेस बनेंगे उतने ही ज़्यादा धन से रिलेटेड चीज़ें अच्छी होंगी, उतने ही ज़्यादा आप धनाढ्य बनोगे। पहला तो योग ये। दूसरा योग, अगर आपके हाथ में जो माइंड लाइन है, माइंड लाइन लास्ट में डबल पार्ट में डिवाइड है, दो पार्ट में ऐसे डिवाइड हो रही है, एक फोक टाइप का साइन बन रहा है, जैसे लाइन है लास्ट में दो पार्ट में डिवाइड हो गई, एक वी टाइप का शेप बन गया, <clears throat> तो भी आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं पैसों को इंडिकेट करती है। तीसरा योग, ये आपका वीनस माउंट है। ये वीनस माउंट जितना ज़्यादा चौड़ा होगा, जितना ज़्यादा हाई होगा, जैसे लाइफ लाइन मेरी यहाँ तक है, वीनस इतना है, किसी किसी का इतना होता है और किसी किसी का बहुत छोटा होता है। वीनस जितना ज़्यादा अच्छा होगा, नो डाउट कहीं ना कहीं धन कमाने की संभावना उतनी रहेगी। चौथा योग, आपके नीचे से एक लकीर स्टार्ट होती है, वो आपके मिडिल फिंगर तक जाती है, उसे हम कहते हैं आपकी भाग्य रेखा। तो भाग्य रेखा जितनी अच्छी होगी उसमें जितने कट्स होंगे उतना खराब है, जितनी अच्छी होगी, जितनी क्लियर होगी उतनी ही ज़्यादा अच्छी बात है। पांचवा योग, आपकी मिडिल फिंगर के नीचे जितनी सारी रेखाएं होगी उतना ही आपके इनकम सोर्स रहेंगे। अगर आज के टाइम में नहीं है तो don't worry about it, future में ज़रूर रहेंगे। आपकी मिडिल फिंगर के नीचे जितनी रेखाएं होंगी, खड़ी रेखाएं जो एक दूसरे को कट नहीं कर रही, इसका मतलब है आपके कहीं ना कहीं उतने ही इनकम सोर्स रहेंगे।
चाहे आज नहीं है, कोई बोलेगा नहीं मेरा तो एक है, don't worry about it, future में आपके मल्टीपल इनकम सोर्स रहेंगे।
सर हम तो सारे क्राइटेरिया में फेल होते दिख रहे हैं। पेन से बना ले तो वो वैलिड होंगे क्या?
सर दरअसल जिम भी ज़्यादा कर रहे हैं तो ये मिट रही है ऐसा लग रहा है।
<laughs> नहीं नहीं, ये जिम से कुछ नहीं होता। आपकी हाथ की लकीरें, अगर आप अपना हाथ है ना ज़ोर से अगर, जैसे मेरा एक बार एक्सीडेंट हुआ था तो मेरा हाथ ऐसे था और यहाँ का जो पार्ट है ये पूरा जो सड़क पे हुआ तो ये घस गया था, तो मेरी कोई यहाँ से कोई रेखाएं नहीं दिख रही थी। और उस टाइम मैं palmistry में नया था, मैंने ये देखा कि ये जैसे जैसे सही हुआ रेखाएं एग्जैक्ट वैसी ही आ गई जो पहले थी। <laughs> तो आपको मैं ये बता रहा हूँ, आप हाथ में अगर कट बना लो ना कितने, तो वो कट रिकवर होके वापस वैसा का वैसा ही बनाएगा जैसा पहले था, एक परसेंट भी चेंज नहीं होगा। <laughs> जब तक आप एग्जैक्टली एक्सीडेंट नहीं बदल सकते, कर्म आपके हाथ की रेखाओं को बदल सकते हैं।
बट कर्म बदल सकते हैं। सर हम कल ऑफ मतलब कॉल पे बात कर रहे थे, आपने हमें बताया था कि आपके पास कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन है सालासर बालाजी के बारे में, कुछ ऐसे राज हैं जो ऑडियंस को जान के बहुत अच्छा लगेगा। तो मैं चाहता हूँ कुछ बताओ सर उस जगह के बारे में, क्यों उसकी उतनी मान्यता है, क्या हनुमान जी की वहाँ पे प्रेजेंस फील होती है जब आप जाते हैं?
ठीक है, आ, सबसे पहले मैं आपको इतिहास बताऊंगा कि इतिहास क्या है मंदिर का। बड़े सिंपल वर्ड में मैं आपको ये इतिहास बताऊंगा। एक किसान था, किसान हल चला रहा था, <clears throat> जाट था। तो हल चलाते समय उसका क्या एक जगह हल रुक गया। जब खेती में क्या पहले ट्रैक्टर्स नहीं होते थे, आपको पता है, बैल होती थी, किसी किसी के पास बैल भी नहीं होती थी, तो वो हल चलाता था अपने आप से। तो उसका एक जगह जाके हल रुक रहा था, मतलब हल आगे ही नहीं चल रहा था। तो उसने जो गड्ढा खोदा तो वहाँ पे एक प्रतिमा निकली, वो हमारे पूजनीय सालासर बालाजी की थी। तो उन्होंने वो प्रतिमा देखी और उनकी वाइफ आई और वाइफ चूरमा लेके आई थी बाजरे का। तो उन्होंने कहा कि ये तो साक्षात बालाजी जैसे दिख रहे हैं। तो वाइफ ने उनको चूरमे का भोग लगाया। तभी आप सालासर जाओगे तो आपको चूरमा बड़ा मिलेगा, सालासर का चूरमा बड़ा फेमस है। तो उन्होंने वहाँ उनको भोग लगाया और उसी रात गांव के एक व्यापारी को सपना आया, हनुमान जी दिखे सपने में। उन्होंने कहा कि भाई तुम मेरी एक जो बैलगाड़ी होती है, जैसे कि आपने पुराने टाइम में बैलगाड़ी देखी होगी कैसी होती है, ठीक है, तो तुम एक एक गाड़ी में आ, मेरी प्रतिमा को ले जाओ, ठीक है, और जहाँ पर वो आगे बैलगाड़ी बढ़ना बंद कर जाए, जहाँ पर वो रुक जाए एकदम, वहीं पर मेरा मंदिर बनाना। हनुमान जी ने उनको दर्शन दिए और बड़े भक्त थे वो हनुमान जी के।
तो नो डाउट वो चलते गए चलते गए पाँच सात दिन तक, दस दिन तक, और एक जगह ऐसी आई कि वहाँ से बैल आगे नहीं बढ़ रही। मतलब बैल को खूब डंडे मारे या जो भी किया, मतलब बैल को बोला भाई बढ़ो बढ़ो आगे, लेकिन बैल आगे नहीं बढ़ रही। तो वहाँ पर हनुमान जी के मंदिर की स्थापना है, वो आज सालासर के नाम से जाने जाते हैं। और बड़ी मंदिर की प्रतिमा है, बहुत पावरफुल मंदिर है। मैंने हज़ारों हज़ारों नहीं, मैंने लाखों किस्से सुन लिए कि जो लोग अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा परेशान थे, हारे हुए थे, वो हमारे सालासर बालाजी के मंदिर आए और उनको बालाजी ने ऐसे ऐसे चमत्कार दिए हैं, ऐसी ऐसी चीज़ें बालाजी ने दी है कि वो अपने आप को समर्पित मानते हैं, अपने आप को ये मानते हैं कि भाई हे बाबा मेरा कुछ नहीं है, तेरा है। तो ये बालाजी की बहुत बड़ी महिमा है। मैं एक बड़ा एक छोटा सा आपको किस्सा बताता हूँ सालासर बालाजी का। तो हम क्या आ, हमारे रिश्तेदार हैं जो मुख्य पुजारी है सालासर मंदिर के, तो वो एक बार क्या कि मंदिर में पूजा कर रहे थे, क्योंकि जब भी कोई भी पंडित अगर बालाजी के गर्भ द्वार जो एकदम मेन आपने देखा होगा कि वहाँ पर पुजारी खड़े रहते हैं, वहाँ पर अगर प्रवेश करते हैं जो भी पंद्रह दिन या बीस दिन या एक महीने के लिए, तो उनको प्रॉपर ब्रह्मचर्य का पालन करना पड़ता है, मंदिर परिसर में ही सोना पड़ता है, वो बाहर नहीं आ सकते उस समय अंतराल में। आपको प्रॉपर बालाजी को अपने अपने आप को बालाजी के प्रति समर्पित करना पड़ता है, आपको प्रॉपर शुद्ध रहना पड़ता है। तो उस समय क्या हुआ कि उनको रात को बड़ी भूख लग गई, रात को साढ़े बारह एक बजे वो नींद से उठे और मंदिर में है, मंदिर तो लगभग बंद साढ़े दस ग्यारह बजे, और लगभग साढ़े ग्यारह बजे के आसपास वो सो गए होंगे, और लगभग एक घंटे के बाद में उठे, बड़ी भूख लगी उनको ज़ोर से, और इतनी भूख लगी कि यार रहा नहीं जा रहा हूँ उससे, और मंदिर सारा बंद है। तो एक वो बता रहे थे हमें, वो जो मेन पुजारी जी है हमारे रिश्तेदार ही हैं, तो वो बोले कि एक वृद्ध आदमी आया बड़ी दाढ़ी वाला, और एकदम इतना सुंदर चेहरा, उन्होंने चेहरे का वर्णन किया, एकदम लाल गाल और एकदम गोरा चेहरा और लाल गाल, सफ़ेद दाढ़ी और सफ़ेद बाल और सफ़ेद कलर का कुर्ता और पजामा पहने हुए, और पैरों में कुछ नहीं, पैदल, और हाथ में जो एक उनकी थाली थी, थाली में कतलियाँ, हम मारवाड़ी में कतली बोलते हैं उसको, आप लोग हिंदी में बोलते हो बर्फ़ी, हाथ में बर्फ़ी थी लगभग दो तीन किलो, तो बर्फ़ी लेके आए और उन्होंने कहा ये भोग लगा दो, रात को साढ़े बारह एक बजे। तो उन्होंने वहाँ भोग लगाई और भोग लगा के वो वापस मुड़े तो पीछे कोई नहीं था। अब एक बात सुनिए, मंदिर परिषद साढ़े ग्यारह बजे बंद हो जाता है, तो कोई ने एंट्री कैसे की? कोई तो एंट्री करने का सवाल ही नहीं है ना। साढ़े बारह एक बजे, साढ़े ग्यारह बजे मंदिर ही बंद हो गया तो साढ़े बारह बजे किसने एंट्री की? और वहाँ पर वो बोल रहे कि कहीं ना कहीं बालाजी आए थे <laughs> उन्होंने ही मेरी जो भूख है वो मिटाई थी। तो बालाजी बहुत सुनते हैं, मेरे खुद के साथ में इतने पर्सनल किस्से हुए बालाजी के।
कोई अपना पर्सनल बताओ तो ऑडियंस ज़्यादा रिलेट करेगी।
<laughs> चलिए मैं आपको बताता हूँ।
ये किस्सा ऐसा है कि आ, मैंने बहुत कम लोगों को बताया, इवन मेरे घनिष्ठ मित्रों को भी नहीं बताया मैंने। एक बार की बात है, मैं और मेरा मित्र दोनों थे और हम दोनों जा रहे थे नैनीताल। तो नैनीताल क्या है कि मैं पहली बार गया था। पहाड़ों पे ड्राइव थोड़ी मुश्किल होती है, लेकिन मैंने पहली बार पहाड़ों पे, मैंने कहा यार चलो अगर पहाड़ों पे ड्राइव नहीं करेंगे तो सीखेंगे कैसे। तो मैं नैनीताल गया और नो डाउट आपने देखा होगा कि मॉल रोड से <clears throat> मॉल रोड के आसपास दो रास्ते, एक इधर का है और एक इधर का है। अब मुझे प्रॉपर एग्जैक्ट याद नहीं है, लेकिन मॉल रोड से थोड़ा आगे है। तो मॉल रोड आई तो मेरे दोस्त को मैंने कहा यार कोई होटल देख लो रात को स्टे करने के लिए, सुबह घूमेंगे यहाँ पे। तो उन्होंने होटल बुक करवाई और वो थी हल्द्वानी रोड पे। तो मैंने मैप लगाया मेरी जो फ़ोन में कि ये जो होटल हल्द्वानी रोड, तो मैप ने मुझे ये रास्ता तो बताया नहीं, ये बता दिया। अब पता नहीं मैप की गलती है या हो सकता है उस टाइम मेरा खुद का दिमाग ऐसा चला, उसको मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता, लेकिन वो ऐसे रास्ता बता दिया और मैं ऐसे चल पड़ा। मेरा कभी नैनीताल नहीं गया हुआ था, ना मैंने इतना पहाड़ विजिट किए थे कभी, पहली बार था मेरा। तो मैं इधर चलता गया चलता गया, डिस्टेंस बता रहा था लगभग दस किलोमीटर, और पहाड़ों पे आप लोगों को पता है दस किलोमीटर चलने के लिए बहुत टाइम लगता है। तो आगे क्या हुआ कि एक सैनिक था, अब हम सैनिक बोले या जो सिक्योरिटी गार्ड कहें या पुलिस कहें, ये मुझे प्रॉपर समझ में नहीं आ रहा, लेकिन उन्होंने वर्दी खाकी कलर की पहन रखी थी। तो मुझे लगा कि कहीं ना कहीं वो या तो सिक्योरिटी गार्ड है या आर्मी, आर्मी नहीं कह सकते या सैनिक है, ठीक है। तो वो आगे जो आपने देखा होगा ना बैरिकेड लगाए हुए रहते हैं, एक तो जो बैरिकेड लोहे वाले घिसने वाले रहते हैं, एक डंडा रहता है, जैसे हम टोल पे जाते हैं तो डंडा रहता है ना, तो आपने कभी अगर आप पहाड़ों पे गए हो तो वो एक रस्सी से ऐसे डंडा ऐसे कर ले तो वो डंडा, फाटक, फाटक जिसे हम फाटक बोलते हैं, तो फाटक ऐसे रस्सी से हाथ पकड़ा हुआ था उनका, ठीक है।
फाटक।
तो मैं गाड़ी में गया, आगे गया और मैंने उनको कहा कि भाई ये जो पर्टिकुलर होटल है ये कहाँ है, तो बोला आगे है। तो मैंने कहा खोल दो। <laughs> तो खोल दिया। मेरे दिमाग में उस टाइम ये नहीं है कि इन्होंने फाटक लगा रखा और मैंने इतना बोल दिया खोल दिया, मैं क्या ऑफिसर थोड़ी हूँ आर्मी का <laughs> या मैं कहाँ का रेजिडेंट हूँ। तो समझ में नहीं आई बात, चल दिए। और मैंने मेरे दोस्त ने कहा यार देख तेरा रुतबा बहुत खतरनाक है।
बोलते ही खोल दिया।
<laughs> बोलते ही खोल दिया। तो मैं भी चढ़ गया, मैंने कहा चलो। <laughs> तो थोड़ी दूर आगे गए, थोड़ी दूर आगे जाते जाते क्या हुआ कि जो रोड है, रोड धीरे धीरे बहुत संकरी होती जा रही है। और मेरा, मैं दोबारा बताना चाहूँगा कि मुझे इतना एक्सपीरियंस नहीं पहाड़ों का, उस टाइम तक इतना एक्सपीरियंस नहीं था। मैंने सोचा कि पहाड़ों पे होती होगी धीरे धीरे वापस चौड़ी हो जाएगी, अभी संकरी हो रही है, ये चलती जाएगी।
तो धीरे धीरे संकरी होती गई और लास्ट में रोड इतनी हो गई कि मेरी गाड़ी चलने की जगह थी बस, और गाड़ी को मैंने थोड़ा सा भी ऐसे किया तो नीचे खाई में जाएगी और इधर तो वो पहाड़ था ही।
पहाड़ है ही हाँ।
तो अब मेरी थोड़ी धीरे धीरे मुझे गट फीलिंग आने लगी कि भाई अब तो कुछ गड़बड़ हो रहा है। लेकिन फिर भी मैं 80% कॉन्फिडेंट था कि नहीं यार ऐसा थोड़ी हो सकता है, कुछ चलो आगे आगे होगा, अगर उन्होंने कहा है तो कहीं ना कहीं कुछ होगा आगे, हो सकता है कि मेरे एक्सपीरियंस कम है तो छोटी रोडें होती होंगी, वही भूला भटका। अब थोड़ी दूर जाते ही दो चार घर दिखे मुझे, और मुझे अभी भी वो सीन याद है। उस घर के आगे कोई लाइट्स नहीं जल रही और हर जैसे पूर्णिमा की रात कहें या हाफ मून कहें कि इतना चंद्रमा की रोशनी थी कि मुझे थोड़ा बहुत घर का व्यू दिख रहा था, प्रॉपर घर नहीं दिख रहे थे, घर के व्यू दिख रहे थे। और घर के ऐसे थे कि जैसे वाइट कलर के घर थे लेकिन उनसे पपड़ियाँ उतर रही थी, जो हम कई बार कलर करवाते हैं तो पपड़ियाँ उतरती है ना नीचे, फिर वो ब्लैक कलर का ब्राउन कलर का आ जाता है, तो पपड़ियाँ ऐसी उतर रही थी उनसे। और हर एक घर के आगे गाड़ी खड़ी थी और अल्टो टाइप की गाड़ी लग रही थी, और गाड़ी एकदम जो कहते हो ना कि ऐसी गाड़ी थी कि जंग लगा हुआ, हर एक गाड़ी, टायर थोड़े से पंचर टाइप के, जंग लगा हुआ, मतलब गाड़ी को देखते पता लग रहा है चल नहीं रही होगी। पांच छह घर दिखे मुझे, मैंने इतना नोटिस नहीं किया, आगे चला, ना तो मुझे कोई डॉग दिखा, ना कोई कैट दिखी, ना मुझे कोई पक्षी की आवाज़ें। धीरे धीरे क्या हुआ कि किसी की भी आवाज़ें आने बंद हो गई। धीरे धीरे पहले तो कुत्ते भौंक रहे थे, लेकिन बाद में कुत्तों के भौंकने की भी आवाज़ बंद हो गई, ना पक्षियों की आवाज़ आ रही, ना किसी और की आवाज़, एकदम शांति, एकदम शांति। मतलब मैं अगर सांस भी ले रहा हूँ तो मुझे मेरी सांस सुनाई दे रही है, इतनी शांति। अब क्या होती है ना कि ज़्यादा शांति भी खतरनाक होती है। तो वहाँ पर मुझे इंस्टेंट हुआ, मुझे एहसास हुआ अंदर ही अंदर से कि कहीं ना कहीं तो अब गलत आ गए, ठीक है। तो आप लोग, हम लोग राजस्थान में बोलते कि जो छलावा को हम बोलते मिराज, ठीक है, पहाड़ों पे बोलते हैं छलावा, तो काइंड ऑफ हमारे साथ छलावा ही हुआ होगा। तो अचानक क्या हुआ, अब ये टेक्नोलॉजी नहीं बोल सकते, मैं आपको खुल बोल रहा हूँ कि क्योंकि मेरे फ़ोन में नेटवर्क नहीं था। हनुमान चालीसा स्टार्ट हो गई गाड़ी में। <laughs> मेरा फ़ोन एप्पल कार प्ले से कनेक्टेड था और नेटवर्क नहीं था, हाँ नेटवर्क नहीं था।
अपने आप ऑन हो गई।
और मैं कोई भी जो गाने हैं या भजन है वो सेव नहीं रखता, क्योंकि आजकल नेटवर्क कनेक्टिविटी इतनी बढ़िया है कि कहीं पर भी डालो बढ़िया नेटवर्क आता है, क्यों सेव करना है, सेव करने वाला टाइम गया। तो हनुमान चालीसा चलने लगी बहुत बढ़िया तरीके से और पूरी लाउड आवाज़ में। तो कहीं ना कहीं मेरे अंदर एक वो एहसास हुआ कि हाँ कोई है मेरे पीछे जो मुझे प्रोटेक्ट कर रहा है कि कोई ना, मैं बैठा हूँ तेरे पीछे, ठीक है। और फिर मुझे लगभग 10-15 मिनट तक मैं चलता गया, हनुमान चालीसा कंटिन्यू चल रही थी और फिर मुझे टॉयलेट आने लग गया।
मैंने गाड़ी रोकी, मैंने कहा यार टॉयलेट, एकदम एकदम संकड़ी रोड थी और मैं अब मैंने कहा टॉयलेट करूँगा मैं, तो गाड़ी रोकी और मैं टॉयलेट किया और थोड़ा सा आगे गया तो ये मैंने देखा जैसे ये गाड़ी और आगे रोड और आगे डेड एंड था, मतलब नीचे खाई थी। अगर मैं 10 सेकंड भी ज़्यादा चल लेता तो वो गाड़ी खाई में जाती। और उस टाइम इतने डर में मैं टॉयलेट करने का सोच भी कैसे सकता हूँ, लेकिन हो सकता है कोई ना कोई बुद्धि मेरे अंदर भगवान ने डाली कि जा <laughs> टॉयलेट कर।
हाँ, कि गाड़ी रुक रुकना।
कोई बहाना बनाते भगवान, भगवान खुद नहीं आते, भगवान आपके दिमाग में वो थॉट्स देते हैं। तो मैंने देखा डेड एंड, अब क्या करें, गाड़ी मोड़े कैसे, क्योंकि रोड तो इतनी, गाड़ी मोड़ने के लिए कहीं ना कहीं स्पेस चाहिए। तो जैसे तैसे करके गाड़ी को ऐसे किया, थोड़ा सा ऐसे किया, ऐसे किया, मतलब लगभग मुझे याद है 30-40 मिनट का समय लग गया, गाड़ी मोड़ी, वापस आया और मैं आ, मतलब जहाँ पर जो हमारी होटल थी वहाँ पर हम चले गए, रहे। और मुझे तब तक इतना नहीं था, मुझे लगा कि हम कोई गलत रास्ते में फंस गए थे इसलिए ऐसा हुआ, मुझे नहीं पता था ये कोई छलावा है। मुझे पता तब चला वापस मैं 6-7 महीने के बाद में मैं किसी दूसरे दोस्तों के साथ में वो वहाँ गया और मैंने देखा कि वो जो दूसरा वाला टर्न था ना, जो हमें आगे की तरफ बढ़ा रहा था, वहाँ के 100 मीटर बाद में एक घर टाइप का बना हुआ है और आगे कुछ नहीं है, वो एक दीवार है। मतलब इधर उस रात को रोड थी और सब चीज़ें हुई, हम ढाई तीन घंटे वहाँ थे, वापस आए और वापस आते टाइम वो जो गार्ड साहब थे ना हमें मिले, वो कुछ नहीं दिखा ना, वो फाटक कुछ भी नहीं, और मेरे दिमाग के अंदर आइडिया भी नहीं आया।
फाटक था,
तो वो जो गार्ड था वो छलावा था एक तरीके का।
हो सकता है।
अरे भाई साहब।
तो ये इतना खतरनाक छलावा हुआ कि आ, मैं अभी भी मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं ये बात मैं कर रहा हूँ। <laughs> और आप खुद देख लेना, आ, कभी आप कोई मेरा भाई है जो उस साइड से बिलोंग करता है तो मुझे प्रॉपर लोकेशन याद नहीं है, लेकिन मॉल रोड से थोड़ा आगे एक रोड इधर जाती है और एक इधर है, उसके आगे दीवार सी बनी हुई है घर टाइप का, आगे रोड नहीं जाती, वो ब्लॉक है। और उस रात को वो रोड भी दिख गई, हम आगे भी चले गए, ढाई तीन घंटा वहीं पर भी रहे, <laughs> सब कर लिया, आ भी गए।
सुसु भी कर लिया उधर।
यार ये तो अलग लेवल एक्सपीरियंस।
तो ये बड़ी गजब चीज़ है, ये तो बहुत अलग लेवल है। और फिर मैंने एक रिसर्च, मैंने, मेरा दिमाग नहीं मान रहा, मैंने कहा नहीं यार ये तो हो नहीं सकता। फिर मैंने मेरा गूगल मैप खोला, मैंने कहा अगर मैं उस दिन वहाँ पर गया हूँ तो मैप में तो आया होगा, क्योंकि मैप तो आपको ट्रैक करता है ना। तो मैप में आ रखा था कि आप पहाड़ के उस तरफ थे, मतलब वो लोकेट कर रहा था पहाड़ के उस, वहाँ पे कोई रोड नहीं थी, लेकिन मैप में दिखा रहा था कि पहाड़ के उस तरफ थे आप।
ओ
बाप रे।
सर नेगेटिव एनर्जी वाले भी आते हैं कि घर में कुछ गलत हो रहा है।
देखिए नेगेटिव एनर्जी वाले आते हैं, मैं उनको एक ही चीज़ बोलता हूँ कि भाई आपके हाथ से ये सिम्टम्स लग रहे हैं, आपकी कुंडली से ये सिम्टम्स लग रहे हैं, लेकिन जब हम आपके घर में आके प्रवेश करके हम उसकी ऑरा रीड नहीं कर लेते तब तक हमें नहीं पता चलेगा कि यहाँ पर क्या है।
तो सर कभी हुआ है वैसे कहीं गए हो आपने विजिट किया हो?
एकदम हुआ है मेरे साथ में। मैं आपको ये बताता हूँ, <laughs> बड़ा छोटा सा एक्सपीरियंस है। मैं जब बहुत नया था astrology में, तो मैं किसी क्लाइंट के घर पे गया था, दिल्ली में है, आ, आ, मालपानी जो कास्ट होती है बनियों में उनके है, और एरिया मुझे स्पेसिफिक याद करना पड़ेगा, शायद द्वारका के नियर बाय थे, लगभग आज से छः सात साल पहले की बात थी। तो उनके घर में मैं क्या बहुत लेट पहुंचा, ट्रेन से बहुत लेट पहुंचा, लगभग साढ़े ग्यारह बारह बज गए थे। तो उन्होंने मुझे कहा कि पंडित जी ये रूम है, आप इस रूम में सो जाएं। अभी तो जैसे हम कहीं पर भी जाते हैं किसी के घर में नहीं सोते, क्योंकि हमारे कुछ सिद्धांत होते। उस टाइम मैं नया था और वो क्या कि मेरे पापा के दोस्त के कोई रिलेटिव थे, तो उन्होंने कहा घर पे सो जाए, तो मैंने कहा ठीक है चलो सो जाते हैं। तो उन्होंने मुझे एक अलग से गेस्ट रूम दिया, तो साढ़े बारह एक बजे पहुंचा और मैं सोया वहाँ पे। और गेस्ट रूम में क्या बाथरूम नहीं था, और मुझे रात को लगभग ढाई एक बजे मुझे टॉयलेट जाना था। तो फिर मैंने देखा कि भाई आंगन में उनका टॉयलेट बना हुआ है, तो आंगन में गया और मैं टॉयलेट किया और मैं आया तो मुझे जैसे सोफ़ा है ना, सोफ़े पे एक जैसे आंटी जी बैठे हुए थे, एकदम कोई वो प्रॉपर भूत वाले नहीं कि भाई सफ़ेद साड़ी थी, खुले हुए बाल थे, ऐसा नहीं, प्रॉपर एकदम सभ्य रूप से कोई आंटी जी बैठे हुए थे। और लगभग उनकी जो एज है, मुझे याद है कि उनको देखने से लग रहा था कोई साठ पैंसठ साल के हैं, और वो अपने हाथ में किसी धार्मिक पुस्तक का अध्ययन कर रहे थे। कोई धार्मिक पुस्तक थी, मैं पुस्तक को नहीं देख पाया, ठीक है। तो मैं एक बार देख के थोड़ा ऐसे शौक हो गया, मैंने कहा ये कौन है। फिर मैंने सोचा कि कोई घर में बड़े बुजुर्ग होंगे, कई बार नींद नहीं आती बड़े बुजुर्गों को, तो कोई बड़े बुजुर्ग होंगे घर पे, तो मैं आके सो गया। सुबह उन्होंने कहा भाई पंडित जी वास्तु करो, तो मैंने पूरा वास्तु वगैरह देखा। लास्ट में मैं मंदिर देखा घर का, तो मंदिर में जो आंटी जी बैठे हुए थे वो उनके पितृ थे।
उनकी फोटो लगी हुई।
हाँ, उनकी माला लगी हुई थी, वो उनके पितृ थे। और उनकी जो डेथ है वो लगभग पंद्रह साल पहले हो चुकी थी, और वो वहाँ पर बैठे हुए थे और मैंने रात को देखा वो कोई पुस्तक का अध्ययन कर रहे थे। तो मैं डरा नहीं, बहुत पॉजिटिव एनर्जी थी। और उन्होंने बाद में मुझे बताया कि आ, हमारे जो पितृ हैं हमारी बहुत हेल्प करते हैं। जैसे मुस्लिम में इनको बोलते हैं जिन, हमारे हिंदुओं में बोलते हैं पितृ।
पर जिन तो नेगेटिवली यूज करा जाता है।
जिन नहीं नहीं, जिन जल्लाद, फर्क क्या है ये बताएं। जिन असली भी होते हैं, अच्छे भी होते हैं, खराब भी होते हैं। हमारे हिंदू में एनर्जी अच्छी भी होती है जिसे हम पितृ बोलते हैं, एनर्जी खराब भी होती है। तो उनके जो माता जी है, ठीक है, नो डाउट उनका ये क्रियाक्रम अच्छे से करते हैं। और माता जी का जब स्वर्गवास भी हुआ, बहुत एकदम संपन्न तरीके से सब कुछ क्रियाक्रम उन्होंने करवाया, तो नो डाउट अभी वो उनकी हेल्प करते हैं जाने के बाद में।
अच्छा।
पर उनको वैसे मुक्ति मिली हुई है जैसे जो कहते हैं।
देखिए, इंसान की ना योनि होती है, जैसे एक होती है पितृ योनि। पितृ योनि में कौन कौन इंसान जाता है? पितृ योनि में वो इंसान रहता है कि उसका कहीं ना कहीं अटैचमेंट अपने बच्चों से रह गया हो। जैसे कई की बार देखा है ना कि उनका अटैचमेंट बहुत रहता है अपने बच्चों से, किसी से, ठीक है, और वो दिल के बहुत बढ़िया इंसान होते हैं, तो कई बार वो पितृ योनि में आ जाते हैं। और पितृ योनि में आने के इंडिकेशन ये है कि आपको घर में उनके सपने बहुत आएंगे, उनका एहसास बहुत होगा कभी आपको, और घर के जो लेडीज़ है स्पेशली उनको उनके सपने बहुत आएंगे, तो वो कहीं ना कहीं पितृ योनि में है और आपको नो डाउट पितृ योनि में है तो आपकी हेल्प ही करेंगे, वो कभी आपका नुकसान नहीं करेंगे। हमारे घर में खुद के पितृ जी हैं, तो लाइक आप लोग बोलोगे कि भाई ये आ, ये थोड़ी होता है, लेकिन जब भी हमारे घर में कोई शुभ काम होता है तो भगवान की पूजा के बाद में हम पितृ जी को भी भोग लगाते हैं। जो खाने का, जब भी हम खाना स्टार्ट करते हैं तो भगवान को तो भोग लगाते ही हैं, गणेश जी को, सभी भगवान को, हम पितृ जी को भी भोग लगाते हैं। तो एक बार क्या हुआ कि जल्दबाजी में मेरी बहन की शादी थी, तो भगवान को भोग लगाया, पितृ जी को भोग नहीं लगाया। तो पितृ जी को भोग नहीं लगाया तो आपको क्या बताऊं, खाने में बदबू आने लगी।
अच्छा।
<laughs> खाना मतलब जो दही था वो इतना गंदा स्मेल करने लग गया था, रोटियां थी, अब आप मानोगे नहीं, रोटियां बना के फॉइल पेपर में लपेट के रखी है, लेकिन लोग खोल रहे तो फफूंद सी आई हुई है रोटियों में। तो कहीं ना कहीं पितृ जी का इफेक्ट था, लेकिन फिर भी वो लोग नहीं समझे, वो केटर्स को गालियाँ निकाल रहे थे, अरे तुमने क्या खाना बनाया वो। फिर हमारे घर में एक जो दादी अम्मा है उनके अंदर उनका निवास आया और उन्होंने कहा कि तूने मेरी मुझे पूछा नहीं, मैं तुम्हारी इतनी हेल्प करता हूँ लेकिन तुमने मुझे पूछा नहीं, वो हर्ट हो गए। फिर उनको दोबारा से वो किया और बाद में सब संपन्न।
सर खाटू श्याम जी की बात करते हैं, वहाँ की आप थोड़ी हिस्ट्री बताओ, क्या हिस्ट्री रही है?
देखिए, महाभारत के काल में आपको पता होगा कि जो भीम के बेटे थे घटोत्कच, तो भीम के बेटे घटोत्कच के जो पुत्र बर्बरीक जी उनके पुत्र थे, तो उन्होंने जब महाभारत हो रही थी तो माता ने कहा कि भाई साथ उनका ही देना जो सबसे कमज़ोर पक्ष हो, मतलब सबसे वीक हो उनका ही साथ देना। भाई शक्तिशालियों का साथ देने के लिए तो बहुत बैठे हैं, कमज़ोर लोगों का साथ देना। तो उन्होंने क्या किया कि वो निकले और उनके पास बहुत गजब के अस्त्र थे, मतलब इतनी गजब की धनुर्विद्या थी उनके पास, अगर वो महाभारत में कहीं कौरवों के पास में आ जाते ना, वो भगवान कृष्ण को भी पता था तो बहुत खराब हालत होती पांडवों की। और भगवान कृष्ण को कहीं ना कहीं एहसास हो गया था कि बर्बरीक जी घर से निकल गए हैं और अब ऑन द वे है, <laughs> हम युद्ध जीत रहे हैं और ये आके कहीं ना कहीं युद्ध में कांड करेंगे। <laughs> तो रास्ते में कृष्ण जी मिले उनको और उनको कहा, उनको चेक किया कृष्ण जी ने। कृष्ण जी ने कहा कि एक काम कीजिए कि अगर आप इतने शक्तिशाली है तो ये जो पेड़ है उस पेड़ पे, पेड़ के सारे जो पत्ते हैं उनको छेद के दिखाएं। तो उन्होंने पेड़ के पत्ते को जो छेदा, कृष्ण जी अपने स्वरूप में नहीं आए थे, ब्राह्मण रूप में आए थे। पहले जो लोग थे ब्राह्मणों की बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते थे, मतलब ऋषि ऋषि साधुओं की, ब्राह्मणों की। तो ब्राह्मण रूप में कृष्ण जी उनको मिले थे बर्बरीक जी को। तो बर्बरीक जी ने क्या किया, धनुर और जो बाण उठाया और पेड़ के नीचे सारे पत्ते छेद डाले और कृष्ण जी ने एक पत्ता अपने पैर के नीचे रख लिया था और वो पैर की तरफ आने लगा। तो कृष्ण जी ने कहा भाई साहब ये तो बहुत खतरनाक है, मतलब ये अगर कौरवों की तरफ आ गए तो पांडवों की तो फिर गड़बड़ होने वाली है। तो फिर कृष्ण जी ने उनको कहा कि भाई मैं चाहता हूँ कि आप पांडवों की तरफ से लड़ो। तो बोला मैं कृष्ण मैं नहीं लड़ सकता पांडवों की तरफ से, क्योंकि मैंने मेरी माँ को वचन दिया है कि मैं ऐसे पक्ष की तरफ लड़ूंगा जो पक्ष सबसे ज़्यादा वीकेस्ट हो और मैं उस वचन को नहीं तोड़ सकता। तो और कुछ भी मांग लो मैं दे दूंगा, लेकिन मैं आपको ये नहीं दे सकता कि आप जो बोलो पांडवों की तरफ से लड़ो, मैं पांडवों की तरफ से नहीं लड़ूंगा, यहाँ पर कौरव पक्ष कमजोर है, मैं कौरवों की तरफ से लड़ूंगा। और कृष्ण जी ने उनकी वो देख ली थी सब कुछ चीज़ें, कृष्ण जी को पता था ये तो बहुत गजब के हैं। तो कृष्ण जी ने कहा कि और कुछ दे दोगे? बोले हाँ और कुछ मांगो दे दूंगा। बोलो आपका सर, आपका सर दे दीजिए। तो उन्होंने कहा कि मैं सर दे दूंगा लेकिन अपने असली अवतार में तो आए। तो कृष्ण जी ने अपना अवतार दिखाया उनको। और भगवान का अवतार ऐसी चीज़ है कि बहुत बड़ी चीज़ है, मतलब ये दुनिया, ये पैसा, ये सक्सेस कुछ नहीं है। भगवान को देख लिया ना, मतलब उसके जिंदगी नहीं, उसके जो 10, 15, 20, 25, 30 जितने भी जन्म बोलो वो सुधर गए अगर ईश्वर के दर्शन कर लिए। बहुत बड़ी चीज़ है ईश्वर के दर्शन करना। तो कृष्ण भगवान ने उनको दर्शन दिए और उन्होंने हंसते हंसते अपना सर कलम किया और एक बात बोले कि मुझे युद्ध पूरा देखना है। तो कृष्ण जी ने उनको, जो अभी खाटू श्याम जी मंदिर है, हमारे सीकर है, जयपुर से लगभग 120 के आसपास सीकर जो जिला है, ठीक है, सीकर में खाटू श्याम जी का मंदिर है सीकर के पास में, तो वहाँ पर उनको स्थापित किया और वहाँ से बर्बरीक जी ने पूरा युद्ध देखा और कृष्ण जी ने उनको वरदान दिया कि आज से आपकी जो पूजा है वो मेरी तरह की जाएगी, आज से आप कहीं ना कहीं मेरे ही अवतार रूप में माने जाओगे और जो मान सम्मान और जो पूजा मुझे मिलती है, जो शक्तियाँ मेरे पास आपके पास में भी होगी। तो बर्बरीक जी अभी खाटू श्याम जी के रूप में है और नो डाउट मतलब लोगों के इतने गजब गजब चमत्कार है खाटू श्याम जी के कि आप मानोगे नहीं।
उनको इसीलिए शायद हारे का सहारा भी कहा जाता।
खाटू श्याम हमारा, तो तभी तो हारे का सहारा है कि वो हारने वाले पक्ष की तरफ जा रहे थे महाभारत में, तभी ये लाइन जुड़ी, हारे का सहारा खाटू श्याम हमारा। <laughs>
लवली सर, मज़ा आ गया आपसे बात करके, कितनी सारी बातें आज हमने कर ली हैं। एंड uh, मैं ऑडियंस को बताना चाहूँगा कि अगर आप चाहते हैं कि हम प्रतीक जी को दोबारा इनवाइट करें और मज़ेदार बातें करें तो प्लीज़ कमेंट कर दो कि आपको इस पॉडकास्ट का पार्ट टू चाहिए। और अगर आपको कंसल्टेशन चाहिए प्र, प्रतीक जी से तो उनसे जुड़ी सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में है और उनके यूट्यूब चैनल का गोल बटन भी हम यहाँ स्क्रीन पर लगा रहे हैं। उनके इंस्टाग्राम हैंडल की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाके उन्हें फॉलो कर सकते हैं। और आ, सर आपको मज़ा आया हमारे साथ बात करके?
बहुत मज़ा आया, आप तीनों बहुत इंटरेक्टिव हो, बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी है और आप तीनों का फेस रीड करके एक चीज़ मैं बोल दूं कि गजब के सक्सेसफुल हो गए लाइफ में।
<laughs>
अरे सर बहुत बहुत शुक्रिया,
आप फेस रीडर भी हो? ये अब Lovely sir, तो
Yes, I do face reading as well. तो आप तीनों का ऑरा और फेस देख के यही लग रहा है कि बहुत सक्सेसफुल होने वाले हो। कीप इट अप, बहुत बढ़िया कर रहे हो।
thank you so much sir. Audience को बोलते हैं अगर आपको इस पॉडकास्ट से मज़ा आया तो लाइक कर दें, कमेंट कर दें, शेयर कर दें and do subscribe to our channel. हम जा रहे हैं सर से अपना हाथ दिखवाने, ठीक है? चलो जी,
चलो
जय हो।
बाय बाय।
जी।
जय हो, जय हो, चलो।